नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल techandtarget पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आपके लिए मैं फाइनल एक बहुत ही शानदार वीडियो लेकर आ चुका हूं जिसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड है कि सर Accenture के ऑनलाइन एग्जाम की प्रिपरेशन कैसे करनी है, how to prepare for cognitive technical plus coding round. तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको सारी की सारी रिसोर्सेज बताने वाला हूँ, प्लस दोस्तों मैं आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस बताऊंगा कि हाँ यार इस टॉपिक में से इतने क्वेश्चंस आने हैं और आपको इतना टाइम इसके लिए मिल रहा है। सारी की सारी फ्री रिसोर्सेज के बारे में बताने वाला हूँ। बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो वहां जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ ही साथ यार इस वीडियो पर हम 2000 लाइक्स का Target लेकर चल रहे हैं, क्योंकि आपका हर एक लाइक मुझे मोटिवेट करता रहेगा कि मैं आपके लिए ऐसे ही कंटेंट लाता रहूँ। और वीडियो के एंड में कुछ प्रिपरेशन सरप्राइज है, कंटेंट का है, तो उसको जरूर देखिएगा। I hope यार आपको काफी ज्यादा मजा आने वाला है इस वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहले मैं आपको Exam Pattern डिस्कस कर देता हूं। ये मैंने ऑलरेडी अपनी एक Updated Exam Pattern वाली वीडियो में डिस्कस कर रखा है, बट मैं आपको अब एग्जाम के हर एक चीज बताने वाला हूं कि यार इस टॉपिक में से इतने क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं। पहले मैं आपको बता देता हूं जो हमारा पहला सेक्शन होता है that is 90 मिनट्स का जो टेस्ट है हमारा, जिसमें 90 मिनट के टेस्ट में आपसे 90 क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं। ठीक है, 90 मिनट के टेस्ट में 90, ठीक है, और ये 6 पार्ट्स में डिवाइडेड है। हाँ दोस्तों, ये 6 पार्ट्स में डिवाइडेड है, जिसमें से दोस्तों पहले कॉग्निटिव एंड टेक्निकल है, इसमें दोस्तों 3 पार्ट हैं और टेक्निकल में 3 पार्ट हैं। अगर मैं दोस्तों कॉग्निटिव सेक्शंस की बात करता हूं तो दोस्तों ये इंग्लिश एबिलिटियां पहला सेक्शन आता है, जहां दोस्तों आपको 17 क्वेश्चन 17 मिनट्स में अप्रॉक्सीमेटली सॉल्व करने हैं। साथ ही साथ दोस्तों ये 17 मार्क्स का। अब दोस्तों ये ऐसा नहीं है कि 17 मिनट्स आपको मींस इन दिए गए, स्पेसिफाइड किए गए। मैं आपको बता रहा हूं कि हाँ यार 17 मिनट्स तो आप लोग को लेकर चलना है। अगर ये आपका टेस्ट 14 मिनट्स में, 13 मिनट्स में भी अगर आप इंग्लिश एबिलिटी के सारे क्वेश्चंस कर लेते हो तो कहीं ना कहीं आप अपने बाकी सेक्शंस, बाकी क्वेश्चंस को ज्यादा टाइम दे पाओगे। नेक्स्ट है critical reasoning and problem solving, important section होने वाला है। 18 क्वेश्चन है, 18 मिनट्स तो मैं बहुत कम बोल रहा हूँ, हर एक क्वेश्चन को 1 मिनट, बट कोशिश कीजिएगा, बट 18 मार्क्स का होने वाला है। हाँ दोस्तों, एक क्वेश्चन को एक ही मार्क्स मिलने वाला है। एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग 15 क्वेश्चंस 15 मिनट्स दोस्तों आप लेकर चल सकते हो। मैं तो ये बोलूंगा इन दोनों सेक्शंस को एक साथ लेकर चलो, that is 18 plus 33 questions, 33 questions को एक साथ लेकर चलो 33 मिनट्स में। काफी कम बता रहा हूं, बट हाँ कोशिश हमें करनी है। टोटल 50 क्वेश्चंस हमको यहाँ सॉल्व करने हैं, और अगर यहाँ हम 50 में से 40 से ऊपर स्कोर करते हैं तो कहीं ना कहीं हम थोड़ा बहुत कह सकते हैं कि यार हम कोडिंग राउंड के लिए पहुंच जाएंगे। अभी मैं आपको हर एक चीज और इन डिटेल बताऊंगा, बट मैंने आपको इतना बता दिया कि इंग्लिश एबिलिटी में 17 क्वेश्चन होने वाले हैं, critical reasoning, problem solving and abstract reasoning तीनों को एक जैसा लेकर चलो, और इसमें आपके टोटल 33 क्वेश्चन होने वाले हैं, जो कि आपको लास्ट टू लास्ट 40 मिनट्स में तो सॉल्व करने ही करने हैं दोस्तों। फिर आते हैं टेक्निकल असेसमेंट के Exam Pattern की तरफ, टेक्निकल असेसमेंट के सेक्शंस की तरफ, जिसमें आपका common application and MS Office that is theory based दोस्तों क्वेश्चंस मिलेंगे, और थ्योरी बेस्ड आपको क्वेश्चंस मिलने वाले हैं दोस्तों यहाँ।
ठीक है, 12 क्वेश्चंस होंगे, मैं बोलूंगा इसको सेवन टू एट मिनट में सॉल्व करके देखो। अब, अब देखो यहाँ जो 5 मिनट बचे रहे ना, उन 5 मिनट को आप इसमें लगा सकते हो। इंग्लिश एबिलिटी को अगर 12 मिनट में करते हो तो इसके 5 मिनट आप यहां लगा सकते हो। तो दोस्तों ऐसे आपको टाइम एडजस्ट करना पड़ेगा। Common application in MS Office theory base आपको सॉल्व करना है। Pseudo code purely purely practical. हाँ दोस्तों, आपको कॉपी पेन की जरूरत होने वाली है। 18 क्वेश्चंस मिलेंगे और प्लीज यार इसमें 15 से ऊपर आपको स्कोर करना है। सूडो कोड अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हो और अगर आप सूडो कोड सॉल्व नहीं कर पा रहे तो प्लीज यार मुझे अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि सूडो कोड के लिए हमारा channel one of the best channel है पूरे यूट्यूब पर, क्योंकि कैपजेमिनी में भी ऑलरेडी 2 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स हमारे चैनल को फॉलो कर रहे हैं। मतलब I don't know कितने सारे स्टूडेंट्स ने वीडियोस देख रखी हैं। Fundamental of networking, security, cloud, ये भी दोस्तों थ्योरी बेस्ड होने वाला है, ठीक है। तो इन दो को आप एक साथ ले सकते हो, दैट इज 22 क्वेश्चंस, ठीक है, और इसको अलग से ले सकते हो 18 क्वेश्चंस, 18 मिनट्स, 18 मार्क्स, ठीक है। इसको मैं बोलूंगा यार 25 मिनट्स यहाँ दे दो, बाकी के इस टाइम को बचाओ। जैसा कि दोस्तों आपको यहाँ 40 क्वेश्चंस मिल रहे हैं, तो वहां आपने 50 मिनट्स लगा लिए, 40 मिनट आपको एडजस्ट करने हैं। एक काम कर सकते हो ना, इन 22 क्वेश्चंस को आप 15 मिनट्स में कर लो, जो 7 मिनट बचे रहे हैं उसको यहाँ लगा लो, तो टोटल 25 मिनट्स में आपको 18 सूडो कोड क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। I know थोड़ा सा डिफिकल्ट साउंड कर रहा है, बट या you have to try that. तो आपको दोस्तों ट्राई करना है। मैंने आपको बता दिया कि कितने कितने क्वेश्चंस एक एक सेक्शन में आने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं इंग्लिश एबिलिटी के मेन टॉपिक्स के साथ, जिसमें से पहला है reading comprehension, sentence correction, synonyms and antonyms, spotting errors, active passive voice, prepositions, speech and tenses. तो दोस्तों इन टॉपिक्स पर आपको सबसे ज्यादा ध्यान देना है। उसमें से भी दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मैं बोलता हूँ reading and comprehension, sorry reading comprehension एक ऐसा टॉपिक है, एक कॉम्प्रिहेंशन के बेस पर दोस्तों 5 टू 6 क्वेश्चन बेस्ड होते हैं, तो दोस्तों आपको वो सॉल्व करना है। और इसकी तैयारी कैसे करनी है, देखो यार इसकी वीडियोस आपको यूट्यूब पर भी बहुत कम मिलेंगी, इवन कोई प्रोवाइड भी बहुत कम कर पाएगा, बट कोशिश कीजिएगा। डियर सर नाम का एक यूट्यूब चैनल है, बहुत ही शानदार यूट्यूब चैनल है। कैपजेमिनी के टाइम भी मैंने रेफर किया था, इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो प्लीज वहां से जाके इन टॉपिक्स को समझिए और प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं critical reasoning, problem solving, abstract reasoning, जिसमें दोस्तों आपको 33 क्वेश्चंस मिलने वाले हैं और कहीं ना कहीं बहुत ही मेजर पार्ट प्ले करता है। और 33 क्वेश्चंस में से मैं समझता हूँ 25 प्लस क्वेश्चंस तो यार कर कर रख लिए, मजा आ जाएगा। 90 क्वेश्चंस में से अगर हम 70 से ऊपर लाते हैं ना, मतलब ये समझ लीजिए 100% चांसेस है कि हम इंटरव्यू राउंड में जा ही जा रहे हैं। तो आपको coding, decoding, flow chart related questions इसी साल इंट्रोड्यूस हुआ है। बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स बोल रहे हैं कि ये लास्ट ईयर भी आता था, प्लीज यार ऐसा कुछ नहीं है, ये इस साल इंट्रोड्यूस हुआ है न्यू पैटर्न, ठीक है। मैं आपको पहले ही बता देता हूँ ये न्यू पैटर्न में है। सिटिंग अरेंजमेंट क्वेश्चन है, डायरेक्शन बेस्ड क्वेश्चन है, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन क्वेश्चन है, ब्लड रिलेशन क्वेश्चंस मिलने वाले हैं, नंबर अल्फाबेटिकल सीरीज क्वेश्चंस आपको ऐसे मिलते हैं जैसे 2 मतलब ऐसे क्वेश्चंस मिलते हैं, यहाँ हमें बीच का नंबर बताना पड़ता है। पजल रिलेटेड क्वेश्चंस में आपको एक मैट्रिक्स दे दी जाएगी, यहाँ नंबर होंगे, आपको ये वाला नंबर गैस करना होगा, ऐसे रिलेटेड आपको क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। बात करते हैं इसकी प्रिपरेशन कैसे करनी है। You can refer to our aptitude road map video. In that video we have mention the best free resources for all these topics. आपको क्या करना है, यूट्यूब पर जाना है, हमारे चैनल पर एप्टीट्यूड रोड मैप आप डाल सकते हो, ठीक है। एप्टीट्यूड रोड मैप डालते ही आपको एक वीडियो मिल जाएगा जो 23,000 वीडियो से ज़्यादा क्रॉस है। इस वीडियो में आपको एक प्रॉपर रोड मैप मिलेगा कि कैसे कैसे आपको इन प्रिपरेशन, इन टॉपिक्स की प्रिपरेशन करनी है। We have even already uploaded some videos, you can watch that for your practice. दोस्तों आप हमारी Accenture की Cognitive and Coding वाली प्लेलिस्ट को भी देख लीजिएगा, यहाँ भी आपको ऑलमोस्ट 9 वीडियोस मिल रही है, इसमें भी आपको काफी सारे क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। तो एक रिक्वेस्ट यार, इसको भी जाकर आप फॉलो कर सकते हो। नेक्स्ट है how to prepare for pseudo code. यार ये सूडो कोड है क्या और ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों, क्योंकि यहाँ आपको प्रैक्टिकल बेस, यहाँ आपको क्वेश्चंस करने हैं, मैथमेटिक्स आपकी स्ट्रांग होनी चाहिए। सबसे पहले for pseudo code based questions you should be familiar with how for and while loop works. आपको यार for loop, while loop, if condition वगैरह आनी चाहिए कि यार ये सारी चीजें वर्क कैसे करनी है, लॉजिक ऑपरेशंस आने चाहिए। बट इन सबकी प्रिपरेशन कहाँ से करें? Even you should be good with math, even you should be good with basic mathematics, basic calculations आपके बहुत फास्ट होने चाहिए, मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन आप काफी जल्दी कर सकते हो। For preparation of pseudo code you can, you can watch our Capgemini pseudo code playlist. In that playlist you will get to know from very beginning कि बिगनिंग से एंड तक कोई क्वेश्चन को कैसे आपको सॉल्व करना है बहुत ही आसान तरीके से। कैपजेमिनी की सूडो कोड प्लेलिस्ट ये गई, 10 वीडियोस हैं और इसमें से जो सबसे ज़्यादा वायरल वीडियो है वो ये है Capgemini all types of pseudo code questions. Accenture की भी हमने बहुत सारे सूडो कोड डाल रखे हैं। इवन आज शाम को आपको एक बहुत ही शानदार वीडियो मिलने वाला है Accenture के सूडो कोड पर। बट अगर आपको बहुत ही अच्छे से प्रिपरेशन करनी है, क्योंकि हम यार इतने, इतने टाइम में इतनी सारी वीडियोस नहीं डाल सकते Accenture की, बट हाँ अगर आपको बहुत ही अच्छे से तैयारी करनी है तो आप कैपजेमिनी की सूडो कोड वाली वीडियोस हमारी फॉलो कर सकते हो। We will even upload pseudocode preparation videos for Accenture as well. Accenture की भी आएंगी, टेंशन नहीं लेनी है दोस्तों, क्योंकि कंटेंट के लिए तो हम बैठे हुए हैं। साथ ही साथ telegram channel ग्रुप अगर आप ज्वाइन कर लेते हो हमारा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है, तो वहां भी आपको काफी सारा कंटेंट मिलता रहेगा। Common application, MS Office and network security and cloud, ये थ्योरी बेस्ड क्वेश्चंस की कहां से प्रैक्टिस करनी है। In this section mainly there will be theory based, theory based questions on common applications like MS Excel, MS PowerPoint, MS Word. There will be questions on security and cloud related as well. इनकी प्रिपरेशन कैसे करनी है यार, सिंपली गूगल पर डालिए MCQ based questions on MS Excel, network, cloud, जो भी टॉपिक की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, और आपको ऐसी साइट्स, काफ़ी सारी साइट्स मिल जाएंगी। तो मैंने भी गूगल पे ये डाला था, तो आप भी डालिए दोस्तों। उसके बाद यार try to solve last year questions. इन जैसे टॉपिक्स के लिए जितना हो सके लास्ट ईयर क्वेश्चंस पर फोकस करना है कि लास्ट ईयर कैसे क्वेश्चंस आए थे, क्योंकि ये क्वेश्चंस रिपीट हो सकते हैं, क्योंकि सूडो कोड एक बार को रिपीट हो या ना हो, ये रिपीट दोस्तों हो ही हो सकते हैं। अब बात करते हैं यार कोडिंग की।
अब देखो यार 90 क्वेश्चंस का सॉल्यूशन तो मैंने बता दिया है। 90 क्वेश्चंस में से एक 50 में डिवाइड है, एक 40 में डिवाइड है। अगर हम 40 में से 30 प्लस कर रहे हैं और 50 में से 40 भी प्लस कर रहे हैं तो इन टोटल यार आपको 70 प्लस स्कोर करना है 90 में से। कोशिश कीजिएगा यार, I know बहुत सारे स्टूडेंट्स और इवन Accenture जब भी अलाउ कर देता है जब आपके 60 से ऊपर होते हैं, बट हमें 70 से ऊपर लेकर चलना है, हमें अपनी परफॉर्मेंस बेस्ट रखनी है, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं छोड़नी है जिससे हमको रिजेक्ट कर दिया जाए। तो यार आपको हर एक सेक्शन की बहुत ही अच्छे से प्रिपरेशन करनी है। कोडिंग के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करते हैं, पहले ही बता देता हूँ यार, कोडिंग आप फाइव लैंग्वेजेस में कर सकते हो। Accenture आपको फाइव लैंग्वेजेस में कोडिंग अलाउ करती है, C, C plus plus, Python, Java and dot net में आप कोडिंग कर सकते हो, जिसमें से दोस्तों आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आते हैं arrays, strings, matrix, link list, trees, sorting and searching algorithm. यार ये तीनों टॉपिक एक काम करो, जूस बनाकर पी जाओ, क्योंकि एरे और स्ट्रिंग की बहुत ही ज्यादा प्रोबेबिलिटी रहती है। इसमें आपको टू क्वेश्चंस मिलते हैं फॉर 45 मिनट्स के लिए, ठीक है, जिसमें से वन क्वेश्चन की लेवल ऑफ डिफिकल्टी थोड़ी सी इजी होती है और एक क्वेश्चन की लेवल ऑफ डिफिकल्टी थोड़ी सी हाई होती है, तो आपको प्रिपरेशन उसी के बेसिस पर करनी है। और मैक्सिमम क्वेश्चन डिपेंड रहते हैं एरेज स्ट्रिंग पर, बट अब काफी सारे क्वेश्चंस इस पर भी आने लगे हैं, but majority of the questions इस पर दोस्तों आपको मिलने वाले हैं। इसकी कैसे प्रिपरेशन करनी है, तो यार firstly understand all these topics properly and how does it work. Array work कैसे करता है, एरे होता क्या है आपको पता होना चाहिए, एरे का सिंटेक्स आपको कैसे लिखना है, फॉर लूप कैसे लिखना है, if condition, आपको बेसिक बेसिक चीजें सारी आनी चाहिए। Try to solve last year, try to solve last year coding questions of Accenture as much as you can, from that you will get an idea of the question. आपको लास्ट ईयर के क्वेश्चन कर कर आइडिया लग जाएगा कि यार मींस uh, पेपर में ये डिफिकल्टी होने वाली है और इस लेवल ऑफ डिफिकल्टी के हमें क्वेश्चंस को वहां जाकर सॉल्व करना है। Next, if you want to practice more then you can refer to LeetCode and solve easy to medium level questions. आप लीट कोड पर जा सकते हो, फिल्टर कर सकते हो, एरे के इजी से मीडियम क्वेश्चंस आप सॉल्व कर सकते हो अगर आपको लगता है कि आपको और ज्यादा प्रैक्टिस करनी है। तो अब ये सारा कंटेंट रिलेटेड तो मैंने बता ही दिया। अब प्रिपरेशन धमाका है फॉर you all. आपके लिए कुछ सरप्राइज है यार, आप सभी इतना प्यार देते हो तो मुझे लगा यार आपको रिटर्न देना तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपके लिए मैं प्रिपरेशन कंटेंट कैलेंडर लेकर आ चुका हूं। तो सूडो कोड की एक प्रिपरेशन वीडियो आपको आज रात को मिल जाएगी, that is twenty ninth March को हमारे चैनल पर। हम कोशिश करेंगे अगर बाई चांस अगर आज हम अपलोड नहीं कर पाते तो कल तो पक्का वो मिल ही रही है, पर ट्वेंटी नाइन्थ मार्च को आपको ये मिल ही रही है। नेक्स्ट बात करता हूँ coding questions video. This video will be consisting consisting almost 50 plus coding question that has been already asked in Accenture. तो दोस्तों इस वीडियो में 50 से ज्यादा कोडिंग क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं जो कि ऑलरेडी Accenture में पूछे जा चुके हैं। दोस्तों ये बेसिक से लेके जीरो लेवल से लेके एडवांस लेवल तक के क्वेश्चंस होंगे, क्योंकि कुछ कुछ केसेस में Accenture ने डिफिकल्ट क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं। ये वीडियो दोस्तों आपको थर्टी मार्च को हमारे चैनल पर मिल जाएगा, तो ट्यून रहिएगा। और एक बात और बता देता हूं, ये जो मैं वीडियो बना रहा हूं जब तक ये टू से ज़्यादा लाइक्स नहीं पहुंचेगी तो ये वीडियो नहीं आएगी। मैं सबके लाइक्स के क्राइटेरिया बता देता हूं दोस्तों यार, क्योंकि मेहनत हम कर रहे हैं तो थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए हमें, ठीक है। 1500 लाइक्स हमें इस वीडियो पर चाहिए। जब ही नेक्स्ट वीडियो आ पाएगी रीजनिंग, जिसमें आपको problem solving, critical reasoning, abstract reasoning के क्वेश्चंस पार्ट वन मिलने वाले हैं, थाउजेंड लाइक्स। कोडिंग वाली में मुझे ज़्यादा चाहिए यार, मेहनत ज़्यादा लगेगी तो लाइक्स भी मुझे भर भर कर चाहिए, सच्ची बता रहा हूँ। तो बात करते हैं, please follow our cognitive plus coding playlist as well, you will get all these videos over there as well, because हमारी ये जो प्लेलिस्ट है ना यार, इसमें ऑलरेडी नाइन वीडियोस हैं। इसके बाद अगर आप स्क्रॉल डाउन करोगे काफी सारा कंटेंट आपको यहां भी मिलने वाला है। रीजनिंग का पार्ट टू दोस्तों थर्टी मार्च को ही आएगा, और साथ ही साथ common application and network security questions part one that is thirty first March, part two thirty first March. तो दोस्तों इनके लाइक्स मैं आपको पहले ही बताता हूं, जब तक थाउजेंड लाइक्स क्रॉस नहीं होंगे तो दोस्तों मजा मुझे बिल्कुल नहीं आएगा। और जल्दी से जल्दी दोस्तों वन लाख फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स हमारे करवा दीजिए, बहुत ही मजा आएगा, क्योंकि यार एक साथ भरने में बहुत मजा आता है। लास्ट है Accenture का सैंपल पेपर क्वेश्चंस, तो उसका भी हम क्वेश्चन करेंगे कि आपके सैंपल पेपर के क्वेश्चन सारे के सारे सॉल्यूशंस आपको मिल जाए हमारे चैनल पर, जिससे आपको हेल्प हो जाए रिलेटेड क्वेश्चंस को। तो telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि काफी मजेदार कंटेंट दोस्तों आपको हमारे चैनल पर मिलने वाला है। और अगर कोई भी डाउट होता है प्रिपरेशन से रिलेटेड तो प्लीज हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। ये प्रिपरेशन कंटेंट कैलेंडर शेयर कर दीजिए, धमाका कर दीजिए, बाकी चैनल्स को बता दीजिए कि हाँ यार techandtarget कुछ कर रहा है हमारे लिए प्रिपरेशन के लिए, and we are really trying to help you like in in every way. हम पूरा कोशिश करने वाले हैं। ऑलरेडी हम सुबह से आपको Accenture से रिलेटेड काफ़ी सारे अपडेट दे चुके हैं, Accenture का सिस्टम चेक आ चुका है, टाइमलाइन भी रिलीज हो चुकी है, तो हम सब कुछ अपने चैनल पर आपको अपडेट कर रहे हैं। बस एक छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, सपोर्ट जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, हमारी फैमिली में जल्दी से जल्दी ज्वाइन हो जाइएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूँ अपनी नई वीडियो में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।